आजकल आपने एक चीज़ ध्यान दी होगी कि हर कोई मैथोलॉजी या फिर एपिक ड्रामा पे हाथ मारना चाह रहा है, क्योंकि जैसे बाहुबली आई थी और उसने धमाकेदार बिजनेस किया, उसके बाद में संजय लीला भंसाली के आप कोई भी एपिक ड्रामा उठा लो, हर एक फिल्म ताबड़तोड़ बिजनेस करती है। तो उसके बाद में हर कोई चाह रहा है कि वो अपनी अपनी रामायण, महाभारत या फिर आ, कोई ऐसी एपिक स्टोरी उठाए जो कि कहीं ना कहीं हिस्ट्री से जुड़ी हुई हो, हमारे माइथोलॉजी से जुड़ी हुई हो या फिर हमारे कल्चर से जुड़ी हुई हो। तो इसी में एक और फिल्म, एक और प्रोजेक्ट, बड़ा प्रोजेक्ट सामने आ रहा है, वो है नीतीश तिवारी और मधु मंटेना का ramayana. Yes guys, you heard it right, Ramayana जो है ये एक फिल्म के रूप में बनाई जाएगी और इसका जो अनाउंसमेंट है वो लगभग 2019 में हो चुका था, बट अभी तक इस पे कोई कंफर्मेशन नहीं आया कि कब से इसकी शूटिंग चालू होगी, कब से ये फ्लोर पे जाएगी, कुछ भी इसका कंफर्मेशन नहीं आया। हालांकि इसकी कास्टिंग को लेकर बहुत सारी खबरें आपको सोशल मीडिया पे सुनने को मिल जाएंगी। सो गाइस, मैं आपको इस वीडियो में सब कुछ बताऊंगा कि कौन कौन से एक्टर्स को अप्रोच किया गया है, किसने मना कर दिया और फाइनली ये फिल्म कहाँ पे है, अभी कौन सी स्टेज पे है, क्या कास्टिंग चल रही है इसकी, एंड साथ साथ ये भी बताऊंगा कि क्या हमारे केजीएफ स्टार यश इस फिल्म को करने वाले हैं। So if you are excited to know everything we know about this film, so watch this video till the end so that कि आप कुछ भी ऐसा मिस ना करो। बट सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो।
सबका कटेगा।
Well, hi, hello, namaste. This is Mohit Dikshit and you're watching me on Filmybaap. Without wasting any time, let's jump straight to the video. Well guys, आपको पहले से ही पता होगा कि रामायण के ऊपर एक ऑलरेडी फिल्म बन रही है जो कि बहुत बड़े बजट पे बनाई जा रही है। ओम राउत डायरेक्ट कर रहे हैं प्रभास और कृति सेनन के साथ में आदि पुरुष। बट उसका जब फर्स्ट टीजर आया तभी सबने उसको नकार दिया, उसको बहुत सारी हेटरेट का सामना करना पड़ा और, और अब वो प्रोजेक्ट कहीं ना कहीं बैक बेंच पे जाके बैठ गया है। बट इस आदि पुरुष फिल्म के अलावा एक और फिल्म बहुत ज़्यादा चर्चित है जो कि रामायण के ही ऊपर बन रही है, बट ये अभी तक फ्लोर्स पे नहीं जा पाई है। और ये फिल्म बना रहे हैं नीतीश तिवारी और मधु मंटेना। नीतीश तिवारी इस फिल्म को डायरेक्ट करने वाले नीतीश तिवारी वही इंसान हैं जिन्होंने दंगल जैसी फिल्म बनाई थी, उसके बाद उन्होंने छिछोरे बनाई थी और इस साल उनके आने वाली फिल्म बवाल है। अभी तक की मीडिया रिपोर्ट्स के हिसाब से ऋतिक रोशन और रणबीर कपूर को अप्रोच किया गया था इस फिल्म में राम और रावण का रोल करने के लिए। मेकर्स राम के रोल में रणबीर कपूर को चाहते हैं और ऋतिक रोशन को एज रावण चाहते थे, बट hrithik roshan ने अब इस फिल्म से वॉकआउट कर दिया है। Yes guys, you heard it right, Hrithik Roshan is not a part of this Ramayana जो कि नीतीश तिवारी बना रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं उनको रियलाइज हो गया कि उनकी जो पॉजिटिव इमेज है, लार्जर देन लाइफ इमेज है, वही फैंस को पसंद आती है। जाहिर सी बात है, आपने भी विक्रम वेधा देखी होगी और वेदा का जो कैरेक्टर था उन्होंने बहुत अच्छे से किया था, बहुत कमिटेड होकर किया था, बट उसके बावजूद भी वो फिल्म नहीं चली। तो उनको कहीं ना कहीं ऐसा लगता है, ऋतिक रोशन को कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि विक्रम वेधा जैसे फेल हो गई, जैसे उनका निगेटिव शेड का कैरेक्टर था वो फेल हो गई, वो कहीं ना कहीं उतना बड़ा लार्जर देन लाइफ रोल नहीं था जो कि एक ऋतिक रोशन सुपरस्टार को सूट करता है, तो इसीलिए कहीं ना कहीं वो एक और नेगेटिव कैरेक्टर नहीं करना चाहते हैं। लगभग दो साल ऋतिक ने मेकर्स को लटका के रखा and finally he said no to this role.
बट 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 इसके बाद जो न्यूज़ है वो कहीं ना कहीं आपको और ज़्यादा एक्साइट करेगी। एक्साइट इसलिए करेगी क्योंकि hrithik roshan के जाने के बाद में मेकर्स ने जिस इंसान को अप्रोच किया है उसको आप सब लोगों ने बहुत प्यार दिया है पिछले साल, and he is none other than हमारे KGF के superstar Yash. Yes guys, you heard it right, Yash को ऑफर किया है मेकर्स ने रावण का रोल इन दिस ramayana, जो कि पैन इंडिया नहीं बल्कि पैन वर्ल्ड लेवल पर रिलीज किया जाएगा। और इस फिल्म का जो बजट होगा वो भी बहुत ज़्यादा हाई होगा। इवन you can say कि one of the biggest budget of Indian cinema होगा। तो मेकर्स चाहते हैं कि इस फिल्म में जो कास्टिंग हो उसके साथ बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज वो ना करें। राम के रूप में रणबीर कपूर उनको चाहिए और ऋतिक अगर रावण के रूप में होते तो और अच्छा रहता उनके लिए, बट अगर नहीं हो रहा है तो उनको एक ऐसा फेस चाहिए जिसकी ब्रांड वैल्यू भी बहुत ज़्यादा हो, जिसका नाम भी बहुत ज़्यादा हो और कहीं ना कहीं उसका जो ऑरा हो, जो स्वैग हो, वो कहीं ना कहीं रावण जैसे विलेनियस कैरेक्टर को सूट भी करे। So now meetings are going on with Yash and Yash is also liking the subject. He has appreciated the pre visualization of this film, but he is yet to say yes to this film. अब KGF chapter 2 इतनी बड़ी हिट हुई है तो उसके बाद जाहिर सी बात है हर किसी की नज़र है कि रॉकी भाई अब नेक्स्ट क्या करेगा, मतलब कि यश अब नेक्स्ट कौन सी फिल्म करेगा। So he is trying with number of subject, जिसमें गैंगस्टर ड्रामा भी है, ब्रह्मास्त्र 2 का भी ऑफर उनको मिला है और इसके साथ साथ एक साई फाई फिल्म भी उनको ऑफर हुई है। टोटल 4 से 5 सब्जेक्ट्स पे वो सोच विचार कर रहे हैं कौन सी उनकी अगली फिल्म होगी, और इन्हीं में से जो एक और ऑफर जो मिला है वो इस ramayana का है। जैसे कि मैंने कहा कि ब्रह्मास्त्र 2 का भी उनको ऑफर मिला है, तो आपको बता दें कि ब्रह्मास्त्र 2 में करण जौहर ने उनको देव का रोल प्ले करने के लिए अप्रोच किया है। और अभी के हिसाब से ऐसा लग रहा है कि यश को अभी 1 से 2 महीना और लगेगा सोच विचार करने में, अनाउंस करने में कि उनकी कौन सी नेक्स्ट फिल्म होगी। सो गाइज अभी वेट कीजिए और कुछ भी कंफर्म मत मान लीजिए कि रावण का रोल यश ही करने वाले हैं। हो सकता है करें, हो सकता है ना भी करें, कुछ भी पॉसिबल है। अगले 2 महीने में कहीं ना कहीं उनकी तरफ से कोई अनाउंसमेंट आएगी। अपार्ट फ्रॉम यश, रणबीर कपूर की अगर बात करें तो Ranbir Kapoor is positive about playing Lord Ram. कहीं ना कहीं वो इस फिल्म से अभी भी जुड़े हुए हैं, कमिटेड हैं and maybe he is doing this project, but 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 सबसे पहले उनको ये चीज़ चाहिए कि सारी कास्टिंग हो जाए, सामने रावण कौन प्ले करेगा ये सब कंफर्म हो जाए, उसके बाद ही वो इस मूवी को साइन करेंगे। सो गाइज आपका क्या ख्याल है, क्या यश को ये फिल्म करनी चाहिए या फिर ऋतिक को ही करनी चाहिए थी? रणबीर कपूर एज लॉर्ड राम कैसे लगेंगे? मैंने आपको सारी डिटेल्स दे दी जो भी इस फिल्म के ऊपर हो रहा था। नाउ इट्स योर टर्न कि आपको इस वीडियो के बारे में क्या कहना है। हम मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए सदा फिल्मी रहो मैन।